कॉंग्रिस महासचे प्रियांका गांधी वोड़रा ने लखनों में प्रेस कांफरेंस के इस तोरान उन्होंने महिलाओं के लिए अलग घोशना पत्र जारी किया उतरप्रदेश कॉंग्रिस ने महिला घोशना पत्र को शक्तिव विधान नाम दिया है कॉंग्रिस ने अपने इस घोषना पत्र में महिलाओं के लिए रोजगार, सुरक्षार, सम्मान पर फोकस किया बता दें कि आगामी चुनाव को लेकर कॉंग्रिस भी सत्ता परासीन होने के लिए हर संभव कोशिश कर रही है और इस बार प्रियंका ने अपना चुनावी दाव महिलाओं पर खेला है और अपने घोषना पत्र में उनके लिए कई अलग-अलग मैतुपूर घोषनाएं भी की हुई है तो कॉंग्रिस ने गोशना पत्र जारी किया है प्रियंका गांधी वोड्रा ने गोशना पत्र अलग से जारी किया महिलाओं को 40% आरक्षन की बात यहाँ पर की गई है इस गोशना पत्र में क्या कुछ खास है वो भी आपको बताएंगे फिलाल यह तस्वीरे आप देख सकते हैं प्रियंका गांधी वोड्रा ने उत्तर प्रदेश की महिलाओं के लिए गोशना पत्र जारी किया है तो मैलाग होशना पतर में क्या कुछ खास है? मैलाओं का 40 प्रतीशत आरक्षन ये इसमें बहुत बड़ी बात है वहीं आशा वर्कर्स को 10,000 रुपे की मदद दी जाएगी अगर कॉंगे सत्ता में आती है तो इसकी अलावा पुलिस में 25 प्रतीशत माहिलाओं को नौकरी मिलेगी यानि की अपनी सुरक्षा माहिलाओं अब खुद कर सकती हैं बिमारी के लिए 10,000,000 तक का इलाज मुफ्त में मिलेगा स्वास्थ जो वेवस्ता है वो कई जगा से लचराती है ऐसे में मुफ्त इलाज यहाँ पर प्रियंका गांधी महिलाओं को देती हुई नजर आई नातक पास शात्राओं को स्कूर्टी मिलेगी ऐसी जानकारी मिल रही है वहीं महिला द्वारा संच्वाली छोटे वेपारों में टेक्स से छूट भी मिल सकती है बहुत बड़ी बात है और बस में महिलाओं के लिए फ्री यात्रा यानि की फ्री सफर महिलाएं कर पाएंगी विद्वा को 500 रुपे पेंशन भी महीने में दिया जाएगा इसके अलावा गरी महिलाओं को फ्री इंटरनेट दिया जाएगा तो गरी महिलाओं को फ्री इंटरनेट दिया जाएगा इसके अलावा बलाका जो ऐसे शुकायत में नियमों का पालना होने पर अधिकारियों का निलंबर भी तुरंद कर दिया जाएगा हर जिले में महिलाओं के लिए मुफ्त कानूनी मदद भी दी जाएगी पूरी तरह से ये चुनाब महिलाओं पर फोकस प्रियंका गांधी ने कर दिया है यानि कि इससे कहा जा सकता है कि बीजेपी और सफा को भूसा जिस तरह से प्रियंका गांधी महिलाओं को लेकर घोशना पत्र जारी कर रही है महिलाओं को लेकर कहती है कि लड़की हूँ लड़ सकती हूँ नया नारे के साथ मैदान में उत्री हुई है इससे साफ है कि कहीं न कहीं इससे बहुत बड़ा फाइदा यहां पर कॉंग्रिस को मिलने वाला है वहीं अपने घोशना पत्र में चिनावी घोशनाओं को जारी करने के दुरान कई बाते उन्होंने की हैं अपने घोशना पत्र को लॉंच करने के बाद उन्होंने क्या कुछ कहा वो भी आपको सुनवा देते हैं मुझे कहने की जरूरत ही नहीं है जायद सबको मालूम है कि उत्तर प्रदेश में महिलाओं की सुरक्षा की क्या हालात है। यहां पर एक ऐसा दिन नहीं बीटता जहां कोई महिला मेरे पास आती है और मुझे कहती है कि उसके साथ कितना अतियाचार हुआ है और कितना शोशन हुआ है। एक दिन नहीं बीटता हुआ हर रोज कोई नहीं आके कहता है कि मेरे साथ यह हुआ है ना प्रशासन से मदद मिल रही है ना पुलिस से मिल रही है और अधिक तर केसिज में हमने देखा है कि प्रशासन और पुलिस मदद अपराधियों की करती है क्यूंकि अपराधियों जाद तर सत्ता धारी होता है या फिर जो सत्ता वे हैं उनके साथ उनका कोई रिलेशिन्शिप होता है या उनकी जान पहचानके होते हैं। क्योंकि हम व्यूंकि हमने जादातर केस ऐसे देखे हैं जहांपर F.I.R. दर्ज नहीं किया जा रहा है क्योंकि साथ घाट होती है या फिर जैसे मैंने कहा जिसने अत्याचार किया है उसका सत्ता के साथ कोई एकसेस होता है तो पुलिस F.I.R. दर्ज नहीं करती तो इसमें हम चाहते हैं कि एक कानून बनाया जाए कि ऐसे केसिस जो है इसमें अजर किसी ने F.I.R. दर्ज नहीं किया तो उसके खिलाफ कारवाई की जाएगी महिलाओं को स्वास संबंदी चिकित्सा के लिए प्रतियेक P.H.C. में एक अलग महिलाओं द्वारा संचालित स्वास शक्ति केंद्र दिया जाएगा बनाया जाएगा खास महिलाओं के लिए जहां पर सिर्फ महिला उसको संचालित करेंगी और वहां महिला डॉक्टर भी उप्लब्ध होंगी आश्वनी शाही बीज़पी प्रवक्ता हमारे साथ जड़ गए अश्वनी जी नियूजवल निया में आपको बहुत स्वागत है जड़नी जी प्रियांका गांधी महिलाओं को लेकर पुर्जोर मेहनत करती हुए नजर आ रही है जो अलग से घोशना पत्र लेकर आई है पहली टिपनी बताईए अपनी उनके घोशना पत्र का जो है वादा पूरा हुआ या नहीं हुआ दूसरी बड़ी बात यह होगी कि यहाँ पर सबसे गटबंधन करके उन्होंने देख लिया और 6% से उपर नहीं बढ़ पाई है उनकी पार्टी तो क्या उनको एक पुझाट महिला कैंडिडेट मिल जाएंगी यह बहुत बड़ी चीज है बाकी लोक लुभाओं नारे तो कांग्रेस बहुत बेती है तो इसमें भारती जनतापार्टी पहले से काम कर रही है आधियदाबादी को हमने हर तरफ वेहतर व्यूसथा सेने की बात की हो जाए चाहिए आश्मीन जी मैं आपकी बात से सहमत हूँ, लेकिन ये भी तो जुटला नहीं सकते ना, कि बीते अगर इन पांस साल होने वाले, इन पांस सालों के हम बात करें, तो ऐसा तो नहीं है कि किसी भी इलाके में, किसी भी कस्बे में, किसी भी शहर में, किसी भी जिले में महिलाओं क तरह हिचक भी नहीं है, तो कुछ न कुछ तो भोगा ऐसा नहीं है, कि हम एकदम से कोई पंद कर दिया हमने और वहां से आगे एक बाद भी पानी जाएगा, ऐसा नहीं है, समाज है, तो कुछ न कुछ तो खबरे आएंगी, मगर आज उत्तर प्रदेश में संगती सपराज को ह हमने खतम किया है, ये की हम करते हैं, दावा नहीं करते हैं, ये हम कहते हैं, बिल्कुल अशुनी जे एक बड़े प्रद्ता है आप और आप से में उम्मीद कर जी बोलिये, आज उत्ती का दर्द प्रमुख विपक्षी पार्टी सपा के राज्टिय धिक्ष को है, कि उनके जो संरक्षर प्राप्त अपराधी थे, जो उनके पार्टी के सदसे थे, उनके घरों पर उनमाप्याओं के घर पर बुल्डोजर चला है, आज वो कह रहा है कि हम बुल्डोजर का मूँ हमारी सरकार आएगी तो दूसरे के तरफ करेंगे, बदले कि राजनी दिवोख करते ह अशुनी जी एक और चीज यहां मैं पूछना चाहूंगी आपसे, क्योंकि आप सत्ता में हैं और क्योंकि आम जनता और खासकर कि महिलाओं के मैं बात करूँ तो आप लोगों से बहुत उम्मीद थी, और आगे भी है उम्मीद बहुत जादा, दिख एक महिला होने के नाते या फिर दूसरे अन्य दल हो, क्या ऐसा होना चाहिए? जी न्यूसरे इंडिया में आपका बहुत स्वागत करती हूँ, और सबसे पहला सवाल, कि ये जो लगातार हम देख रहे हैं, कि महिलाओं को लेकर प्रियांका गांधी बहुत बाते कर रहे हैं, आज तो गोशना पत्र भी अलग से जारी कर दिया है, दो दो गोशना पत्र कि दिशा में कॉंग्रेट पार्टी का कदम है, और मुझे लगता है कि सभी राजनेतिक दलों को उससे सीख लेनी चाहिए, क्योंकि महिला जो अपने स्वाबिमान के लिए हमेशा लड़ती है, स्वाबलंबन के लिए उत्तर प्रदेश में संघर्स कर रही है, आज भी उत् सम्मान के साथ इस तरीके से समझाओता कि अभाजपा सरकार ने हमेशा अपरादियों बलातकारियों को संवाड़ते रहे, बलातबचाते रहे, अश्वीन जी पेपार्शा जुबे में है, अश्वीन जी कह रहे थे कि इस लिए का कुशना पत्राजिस्थान में भी कांटिस तपा से भी बसपा से भी कि वह महिलाओं को आगे बढ़ाएं और उसके साथ बताएं कि हम कांग्रेस चालिश से टिकर देने जा रही है वो कितने प्रिश्य टिकर देंगी तिक यह जो घोषना पत्र है कि यह जो घोषना पत्र राजस्थान में भी कॉंग्रेस लेकर आई थी लेकिन वहां कि महिलाओं के क्या हालात है और कितनी महिलाओं को सुविदा मिल रही है और महिलाश शेक्तिकरन कितना हो रहा है यह तो जग जाहिर है पूरे देश में लाने के लिए करेंगे कॉंग्रेस पार्टी कि जो सरकार थी तो हम संसत के अंदर 33 प्रतिशत महिलाओं के राजनेतिक भागिदारी का बिल लेकर आये थे उस पर भाजपा ने विरोध किया ता हम तो यह पूछना चाहते हैं अगर यह उत्तर प्रदेश में कॉंग्रेस ने श्रीमती प्रियंका गांधिन दे शुरुवात की है तो उसका भारती जन्ता पार्टी स्वागत करती है यह च्छे करोड़ पछेतर लाग महिलाओं जो उत्तर प्रदेश में है उसका विरोध करती है अपना इस्टेंड करें हम पुरे देश में लाएंगे ठीक है अन्चु जी एक और चीज बताएंगे उसका इस्टेंड इसपर क्या है वो महिलाओं का विरोध करती है और स्वागत करती है ठीक है नहीं वो तो स्वागती कर रही है अश्विन जी श्यादा मैं साथ बने हु कि हम ले आएंगे वादा किया इन्होंने असोग गैलों सरकार पनने से पहले उत्तर प्रदेश की जमीन पर बैठके ये पताएं कि क्या आदे तिनाजी ये चुनाओं में महिलाओं को सितने प्रिसक्त कर देंगे इनके यहां हर बार अपरादी को बचाएंगे आदी रात मे जलवाएंगे इसको क्या करना है ये बोलने नहीं तेंगे आज ये फर्जी ये जूट के फिटारे को खोला है प्रियंका गांदी ने उत्तर प्रदेश की महिलाएं हो जिया रहा है दरसल को लुगाओं नालों में नहीं आती है राजस्तान में आप लोगों ने आरश्तर का जा रहा है आप उत्तर प्रदेश की महिलाओं के साथ ठल करने जा रहा है क्योंकि राजस्तान की महिलाओं से वादा करके वादी मैलाये पूछ रही है कहा है आरक्षण इतने परसेंट आपने दिया अवाज उठाइए आपकर इसे महिलाश शक्ति करन होगा अरे यहां जबादेने में अपने राट्री चिन में अनल को ले जाओ बलापकारी साची महाराज को ले जाओ अरे नहीं नहीं आप यहां दे दो ना जानकारी अरे यह बलापकारियों की जूप है और भरम्पार्णी की वज़े से उक्तर पुलिस से जलवा दिया ऐसे निकम्मे नकारों से महिलाओं को लेकर कॉंग्रेस पाइटी को प्रमाज़ प आपस में आरो प्रतेरो परसनल कमेंट पर यहां पर जो प्रवक्ता हैं वो करते वे नजर आ रहे हैं आप दोनों का बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुडने के लिए तो यह अगर प्रियांका गांधी की हम बात करें तो प्रियांका गांधी महिलाओं पर पूरी तरह से फो ऐसे में अगर सत्ता पक्ष की में बात करूं तो सत्ता पक्ष आपतार पर कह रहा है कि राजस्थान में भी इस तरह की गोशनाय हुई थी वहाँ पर क्यूं ऐसी तस्वीरे साफ नहीं हो पाई हैं कि वहाँ पर महिलाओं को सश्रिक्तिकरण हो रहा हैं महिलाओं को सविधा ही चुनेगी.